ये पेड़ खड़े हो जहाँ पे पेड़ पे फांसी लगानी पड़ेगी। ये इतना बुरा इतना बुरा आलू का हिसाब है।
किस तरह से सड़ रहे हैं आप?
किसान का तो एक भी वोट BJP को नहीं जाएगा।
न कोई पत्रकार आता है, न कोई मीडिया वाला आता है।
विधायक पूरन प्रकाश भी है BJP का, सांसद भी है हेमा मालिनी का, यहाँ कोई भी आज तक नहीं आया BJP का।
नमस्कार, न्यूज़चक्र आ पहुंचा है देश के अन्नदाता किसान के पास एक बार फिर। आपको याद होगा कि न्यूज़चक्र इसी तरह से पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बागपत और शामली पहुंचा था, जहां पर हमने वहां के गन्ना किसानों से बात की थी। उन गन्ना किसानों की चेतावनी स्पष्ट थी कि मोदी और Yogi इन इलाकों में प्रवेश न करें, क्योंकि उन्होंने उनकी समस्याओं पर ध्यान नहीं दिया। पुलवामा में हमारे 40 जवानों की शहादत के बाद जिस तरह की सियासत BJP कर रही थी, हमें जानना चाहते थे कि इन इलाकों में, देश के ग्रामीण इलाकों में, खासकर मथुरा और आगरा जो कि BJP का गढ़ माना जाता है, वहां पर इसका क्या असर पड़ रहा है। हम मुलाकात करने जा रहे हैं देश के आलू किसानों से और उन आलू किसानों के जरिए हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या पुलवामा पे जिस तरह की सियासत हो रही है उससे उनकी तमाम समस्याएं धुल गई हैं। क्या अब उन्हें पुलवामा के बाद अपने आलू की कीमत नहीं चाहिए? क्या उनकी समस्याएं खत्म हो चुकी हैं? बहुत जरूरी हो गया है क्योंकि prime time channels, news channels पूरी तरह से इन समस्याओं को खत्म कर चुके हैं, या ये कहा जाए खा गए हैं। हम आपको बता दें, इस वक्त हम एक आलू के खेत में हैं और मेरे आसपास बर्बादी है, बर्बादी है आलू की फसल की। आप देख सकते हैं जमीन पर इसी तरह से ये आलू पड़े हुए हैं। बारिश की वजह से, सरकारी उदासीनता की वजह से ये आलू पूरी तरह से बर्बाद हो गए हैं। हर तरफ आप देख सकते हैं ये आलू इसी तरह से पड़े हुए हैं, बर्बादी हर तरफ है। और जाहिर सी बात है कि जब सरकार के सामने, सरकार के सामने दबाव ना हो लोगों के मुद्दों का, का समाधान करने के लिए, किसानों के मुद्दे का समाधान करने के लिए, तो अक्सर अक्सर ये समस्याएं बढ़ती जाती हैं। हमारे साथ कई किसान हैं, हम आपसे जानना चाहते हैं कि ये आलू का किसान कब से परेशान है इस इलाके में?
बीस दिन आएगा कम से कम परेशान परेशान है।
और कोई समाधान सरकार की तरफ से नहीं है?
कोई ना भरोसा आज तक, कोई समाधान ना तुझे आज तक सजा को।
हा? ये बताइए, जो बड़ी बड़ी बातें की गई, भाई किसान को 2000 रुपया दिया जाएगा, तमाम बातें की जाएगी, उसका कोई समाधान आप लोगों तक पहुंचता दिखाई दे रहा है?
अभी तो कुछ नहीं हुआ।
नहीं, कुछ नहीं हुआ, कुछ लोगों के आगे कुछ नहीं आई नहीं अभी तक।
दो हजार रुपये में मुश्किल से तीस परसेंट आया होगा।
और लोन माफी की गई, लोन माफी की गई, आज तक कोई लोन माफी नहीं हुई।
कोई कोई लोन माफ़ ना भाई।
आ, नहीं, आप लोगों से तो अरसे से यहाँ से खेती की है। क्या मैं आपसे पूछूं कि आलू के किसान और खासकर इस इलाके के जो किसान हैं, उनकी जिंदगी का ये सबसे विषम काल में से एक है?
उनकी जिंदगी ऐसी है कि फांसी दे के मरेंगे,
बिल्कुल सही बात है। बिल्कुल सही बात है।
ऐसी ऐसी जिंदगी आ रही है। ये ये पेड़ खड़े हो जहाँ पे पेड़ पे फांसी लगानी पड़ेगी।
ये तो आलू सब बेकार है जावेगा।
ये इतना बुरा इतना बुरा आलू का हिसाब है।
मैं आपसे समझना चाहता हूं घरों में क्या हालात हैं, घरों में इसका क्या दबाव है, क्योंकि मैं आपके चेहरों पे वो तनाव देख सकता हूं। घरों में इस वक्त क्या माहौल है? कोई बात करना चाहेगा? दादा आप बात करेंगे, घरों में इस वक्त क्या माहौल है इस दबाव का?
बहुत कठिन रोटी नहीं पैदा हो रही है। हाँ बहुत बुरी हालत है।
एक वक्त की सब्जी मिल जाए तो दूसरे वक्त की सब्जी के लाले पर जाते हैं। ये मानो कुछ नहीं है घरों में। अब ये मानो किसान के लिए अब तक अध्याय अध्याय जाता आलू है का है।
हम जानते हैं कि टेलीविजन चैनल्स पर जब से पुलवामा को लेकर एक हमला हुआ है, तब से शहादत को लेकर एक सियासत हो रही है और इस सियासत के चलते ये जो मुद्दे हैं वो दब कर रह गए हैं। हम अपने किसान भाइयों से जानना चाहते हैं कि क्या जिस तरह से उन्माद फैलाया जा रहा है जंग को लेकर, आप उससे इत्तेफाक रखते हैं? क्या आपको लग रहा है कि आपके मुद्दे दब गए हैं उस जंग के उन्माद को लेकर?
बिल्कुल खत्म हो गए साहब, हमारी तो कोई सुनना ही नहीं है बिल्कुल।
किसानों कोई ना सुनना रत्ती भर।
तो ये, ये जो सरकार शहादत के नाम पर सियासत करती है, आप उससे इत्तेफाक रखते हैं? आप लगता है ऐसा करना चाहिए सरकार को?
नहीं, करना नहीं चाहिए बिल्कुल, और इनको ये काम देना चाहिए। ये बताओ अभी तक लोन माफ नहीं हुई, कुछ भी नहीं हुआ, दो दो हज़ार कुछ नहीं, दस बीस के आए किसी के भी नहीं आए अभी तक।
तो आप देख सकते हैं उस जंग के उन्माद में बुनियादी मुद्दे हम भूल गए हैं और आप देख सकते हैं इस वक्त हम इन खेतों में। आप देखिए किस तरह से ये जो है वक्त से पहले ये जो हैं आलू जो है बाहर आ गए हैं, सड़ रहे हैं आलू। ये देखिए किस तरह से सड़ रहे हैं। आप आप सोच सकते हैं ये तस्वीर देखकर किसान का दिल कैसे दुखता होगा। और जाहिर सी बात है जब सरकार उदासीन है, ये देखिए, ये देखिए, और आपने सुना, आपने देखा, ये देखिए हरे हरे आलू, ये हरे हरे आलू किसके काम के हैं आप मुझे बताइए, ये किसके काम के हैं? ये देखिए, ये मुझे दिखाया जा रहा है, ये हालत है आलू की, इस तरह से मलबा निकला हुआ है। आप मुझे बताइए जब ऐसे में News Channels में जंग का उन्माद हो रहा हो तो ये किसाने, किसानों के मुद्दे जो हैं वो बौने पड़ जाते हैं। और आप हर तरफ देख सकते हैं ये हालत है इन खेतों का। मुझे उस किसान के शब्द अभी याद आ रहे हैं जिसने कुछ देर पहले कहा कि हमारे पास आत्महत्या के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा है। जी हां, जब सरकारें इन समस्याओं को लेकर उदासीन हो जाते हैं तब इस तरह की निराशावादी बातें उत्पन्न होती हैं।
आप जानते हैं ये किसान दोहरे दंश का सामना कर रहे हैं, दोहरी मार का सामना कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह कि मीडिया का ध्यान इनकी तरफ कभी नहीं जाता। यहां पर अभी भी मेरे किसान से बात हुई, उन्होंने कहा कि पहली बार मैं किसी मीडिया को देख रहा हूं उनके खेत में। नंबर एक। नंबर दो, यहां की हाई प्रोफाइल सांसद हैं हेमा मालिनी जी। जी हां, उनका भी ध्यान कभी यहां के लोगों की तरफ नहीं जाता। मैं आपसे जानना चाहूंगा, आप एक अरसे से किसानी कर रहे हैं, कभी यहां आपकी समस्या सुनने कोई आया है?
कोई नहीं आया सर। ऐसा है, मेरी करीबन पैंतीस साल उम्र है एज है, और आज पहली बार मैं इस गांव में, इस क्षेत्र में मीडिया को देख रहा हूँ। न कोई पत्रकार आता है, न कोई मीडिया वाला आता है।
मैं देख रहा हूं हर तरफ ये हरे आलू दिखाई दे रहे हैं और ये मेरे ख्याल से हरा आलू आपके लिए किसी बुरे ख्वाब से कम नहीं है।
नहीं नहीं, ये बुरा नतीजा है। और किसान पे जो कर्ज है, किसान तो हमेशा कर्ज में ही रहता है, क्योंकि वो फसल के ऊपर डिपेंड होता है, उसके पास कोई बिजनेस तो है नहीं। और दूसरा साइड बिजनेस हो, जैसे कि सरकार दावा करती है हम ये ऑफर दे रहे हैं। अब आप लगा लीजिए, प्रधानमंत्री जी ने एक वो निकाला था प्रधानमंत्री योजना, एक लाख रुपए का लोन, लेकिन मैं देख रहा हूँ एक लाख लोन तो क्या, यहाँ पे तो किसी बात का कोई समाधान ही नहीं है। बैंक में जाओ।
अच्छा, मुझे एक बात बताइए, आप कह रहे हैं ना लोन है ना 2000 का फायदा है, क्या जो किसानों में भी बंटवारे हैं, बड़ा किसान फिर भी कुछ हद तक फायदा कमा रहा है, मगर छोटा किसान लगातार पिस रहा है?
हाँ, वो वो मैं आपको बताऊंगा, जो छोटे वर्ग का किसान है उसे तो कभी लाभ मिलता ही नहीं है। जैसे बड़े लोग काश्तकार हैं यहाँ पे, किसी का पचास बीघा ज़मीन है, किसी का सौ बीघा है, दो सौ बीघा है। तो जैसे कि यहाँ पे कई बार गेहूं के बारे में जो ओले पड़े थे, ओले दृष्टि हुई थी, तो यहाँ किसानों को माफ़ किया गया था, कुछ कर्ज पैसा दिया गया था। तो उसमें ऐसा हो जाता है कि यहाँ का पटवारी है, जो सेक्रेटरी उससे संबंधित जो पैसा मिलता है, तो छोटे वर्ग के किसानों को तो वो देते ही नहीं है और बार बार चक्कर कटवाते हैं।
यानी कि छोटे वर्ग का किसान जैसे कि ना और भी पिस रहा है। मैंने जिक्र किया यहाँ के एक हाई प्रोफाइल सांसद हैं हेमा मालिनी जी हैं, कि सुना आपकी बहुत अच्छी सेवा कर रही हैं हेमा मालिनी जी।
बहुत बढ़िया सेवा कर रही हैं, मतलब कि हर महीने यहाँ आती हैं देखने के लिए। जब से जीती हैं एक बार देखने नहीं आई कि किसान जी, मत जी रहा है मर रहा है क्या कर रहा है। वोट लेके चले जाती हैं, एक एक बार हाथ जोड़ती हैं, पाँच साल हमसे हाथ जोड़वाती हैं। और विधायक पूरन प्रकाश भी है BJP का, सांसद भी है हेमा मालिनी का, यहाँ कोई भी आज तक नहीं आया BJP का जो नेता है यहाँ पर। मोदी लंबे लंबे भाषण देते हैं, ये करेंगे
ऐसा ऐसा तो नहीं है कि हेमा मालिनी जी इसलिए डर जाती हैं क्योंकि शायद इस गांव में बहुत सारे गब्बर सिंह हों?
नहीं, गब्बर जैसे नहीं है, धर्मेंद्र जैसे हैं यहाँ पर। गब्बर तो धर्मेंद्र भी है यहाँ पे, पर यहाँ पर वोट तो ले गए पर आने का कोई नाम नहीं आज तक। अब वोट BJP को नहीं देंगे, किसान को वोट देंगे, किसान का नेता हो कोई भी।
देखिए, BJP ये बहाना नहीं कर सकती कि साहब अभी हमारी यहां सरकार नहीं है। यहां पर क्या है, यहां पर केंद्र, राज्य, सांसद, विधायक, सब जगह BJP है और बावजूद इसके इनकी समस्याएं मुंह बाहे खड़ी हैं, इनकी समस्याएं कोई सुनने को राजी नहीं है।
किसान को कई मोर्चों पर मार का सामना करना पड़ रहा है। जी हाँ, हमने देखा सरकारी उदासीनता, हमने देखा किस तरह से सांसद को परवाह नहीं है अपने किसानों की। अब हम एक खेत में हैं और मौसम तक ने भी इनके साथ नाइंसाफी की है। दादा, मैं आपसे जानना चाहता हूं, इस बार आलू की फसल कैसी हुई है?
हल्की है।
हल्की है इस बार।
हाँ।
कैसा आलू निकल रहा है, आप हमें दिखा सकते हैं? तो ये जो आलू निकल रहा है ये कैसा आलू है? ये ठीक आलू नहीं है?
नहीं, छोटा है बहुत, गुल्ला।
हाँ।
गुल्ला साइज है।
हम्म, तो ये क्या आ, बिकता नहीं है फिर ये मार्केट में?
फूला नहीं है। बिकेगा जो, जो मार्केट वो नहीं लेगी, सब्जी नहीं चलेगी इसकी। ये तो बीज फीज में वैसे कट्टू में चला जाएगा बस।
हम्म, तो जब जाहिर सी बात है, जब ये सब्जी में इसका इस्तेमाल नहीं होगा तो ये बिकेगा नहीं। तो आप देख सकते हैं कि जो पूरा चेन बना हुआ है, किस तरह से किसान जो है वो तकलीफों का सामना कर रहा है। मौसम की मार भी पड़ी है और फिर इस किसान की समस्या को लेकर आप और हम जो शहरों में रहते हैं वो पूरी तरह से उदासीन हो जाते हैं, क्योंकि हम उस मुद्दे को छूना भी नहीं चाहते हैं, हम उस मुद्दे की बात तक नहीं करना चाहते हैं। ये है इस किसान की त्रासदी। तो यहां आप देख सकते हैं कि आलू को छांट कर उसे पैक किया जा रहा है और यहां पर किसानों से, मजदूरों से, जो खासकर वो मजदूर जो इन खेतों में काम करते हैं, उनसे बात करके यह आभास हुआ है कि जब किसानों को नुकसान हो रहा है तो इसी से एक कड़ी जुड़ी हुई है मजदूरों की जो यहाँ काम करते हैं। अगर किसान के घर में रोटी नहीं है तो मजदूरों के घर में कहां से रोटी आएगी? आपसे मैं जानना चाहूंगा कि ये साल कितना मुश्किल रहा है, क्या सरकार आपकी समस्याओं को लेकर जागरूक दिखाई देती है?
ना सरकार कोई ना किसान के हित में ना है।
ये सरकार किसान के हित में नहीं है आपके?
नहीं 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 नहीं, किसान के हित के ना है, न मजदूर के न किसान के।
हाँ?
किसान के मजदूर
बेहाल है,
हाँ?
बेहाल है। और जैसे लोन माफ करी एक एक लाख रुपया एक आध की है गई है नहीं काऊ की भाई ना हमारे यहाँ तो गाँव में।
मतलब क्या, क्या आपको लगता है कि आपके साथ ये मजाक किया गया है?
मजाक है, टोटल मजाक भैया किसान ने कहा।
तो देखिए, ये किसान हैं और माता जी जो मेरे साथ हैं ये मजदूर हैं यहाँ। मा, मा, माता जी आप बताइए, किस तरह की समस्या का सामना करना पड़ रहा है?
हमें तो भैया देखो मजदूर बाकू किसान न के ना आए तो हम मजदूर कहाँ से खा लेंगे। हम तो न्यू पेड़ देखते हैं किसान न के हुए तो हमें मजदूरी मिल जाए, और जब हमें मजदूरी न मिलाई तो बालक भूखे कहाँ रिंगे रिंगे ना आए। और बालक हैं, बालक न की कोई रोजगार ना है, नौकरी ना है, बेलदाई कर रहे हैं और पेट भर रहे हैं।
घर में बच्चों के पेट में अन्न जाना मुश्किल हो रहा है आपके?
मुश्किल हो रहा है, अन्न जाना मुश्किल हो रहा है। जब जे किसान को न रहेगो गैया बाजार जंगली सुअर जे सगे खाए रहे हैं तो फिर कहाँ से आवेगो।
तो आप देख सकते हैं कि सुअरों द्वारा जो बर्बादी मचाई गई है उसके निशानात यहाँ पर हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से सुअरों ने बाकायदा ये सब उखाड़ दिया है। अब ऐसे में इस फसल के क्या मायने रहे, आप सोच सकते हैं इंसान किस तरह से किन दूभर हालात में अपनी जिंदगी बिता रहा है। ये एक रात का कमाल है। आप देख सकते हैं पूरे इस खेत के इस हिस्से को जंगली सुअरों ने, मवेशियों ने बर्बाद कर दिया। ये देख सकते हैं आप, सारी फसल बर्बाद। हम लोगों से बात करते हैं, यहाँ किसानों से बात करते हैं।
डेली रात को आते हैं और गेहूं की फसल और आलू की नष्ट कर दी बिल्कुल।
पहाड़ी लाया को तोड़ रही हैं।
हाँ?
पहाड़ी ला, लाया को भी तोड़ रही हैं पहाड़ियाँ।
हाँ।
नील गाय बोलते हैं जो।
हाँ।
बहुत परेशान कर रखा है जंगली जानवरों ने। क्या किया जाए?
नहीं, मगर मुझे एक बात बताइए, क्या कोई सरकार की तरफ से सुनवाई नहीं दिखाई देती आपको?
सरकारी तरफ से कोई सुनवाई नहीं हो रही है। खूब एप्लीकेशन दी, सब बात कही, कोई नहीं आता नहीं कोई सुनता है किसान की।
नहीं, एक बात मैं जानना यहाँ पर चाहता हूं कि जब यहाँ पर केंद्र में मोदी सरकार है, राज्य में Yogi सरकार है, सांसद यहाँ की हेमा मालिनी है जो BJP की हैं, विधायक भी यहाँ से BJP की हैं, तो इन लोगों की समस्याएं क्यों बनी हुई हैं? क्या ये सवाल नहीं पूछना चाहिए? क्या ये नाराजगी आपको नहीं होती कि हर जगह जबकि एक ही पार्टी की सरकार है मगर फिर भी आपकी बात नहीं सुनी जाती?
कोई नहीं सुनता है जी। ये क्या किया जाए, कोई नहीं सुनता है। करें क्या? वो तो सरकार बना के हो गई फ्री, अब कुछ नहीं होना है इसमें। सरकार हटेगी जब ही कुछ होगा।
चुनाव के बाद में तो खूब यूँ कहते ये करेंगे वो करेंगे, और कोई चुनाव है कहाँ जब मुख्यमंत्री है गए प्रधानमंत्री, कोई सुनवाई ना है कैसी।
तो क्या इस बार BJP को वोट जाएगा जब लोकसभा चुनाव होंगे?
नहीं जाए किसान का तो एक भी वोट BJP को नहीं जाएगा।
जाएगा BJP को?
कोई वोट नहीं जाएगा BJP को अब की बार। अब की बार तो देखते हैं कोई और ही पार्टी चुनेंगे।
तो सुन रहे हैं आप, यहाँ के सियासी मायने भी हैं, क्योंकि हमारे बेशर्म राजनेता या बेशर्म राजनीति तो सिर्फ वोट की भाषा समझती है ना, और वोट को लेकर खेल चल रहा है प्राइम टाइम टेलीविजन में। पुलवामा में हुई सियासत, जो शहादत हुई है उसके बाद जिस तरह की सियासत चल रही है, हमारे जवान मरे उसका तो कोई जवाब नहीं दे रहा है, उन जवानों की मौत का जिम्मेदार कौन है, मगर उस पर वोटों की रोटियां सेकी जा रही हैं। और यहां उस चक्कर में, उस शहादत के चक्कर में इन लोगों की समस्याओं को हम भूल गए हैं। तो ये गाय नहीं, सांड नहीं, नील गाय। फिर से मैं आपको दिखाना चाहता हूं, दो नील गाय खड़ी हुई हैं और इसी तरह से ये नील गाय, ये जंगली सुअर जो हैं, किसानों का जी का जंजाल बने हुए हैं। इस तरह के नज़ारे आपको मथुरा के आसपास आम दिखाई देंगे। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से, प्यार से ये दो नील गाय खड़ी हुई हैं। इनको लेकर, इन्हें भगाने को लेकर किसान कुछ नहीं कर सकता है। वो बेबस है, लाचार है। उन्होंने सरकार को न जाने कितनी अर्जियां दी हैं, मगर उसकी मदद नहीं की गई है। आप देख सकते हैं किस तरह से खेतों में सांडों का, जानवरों का कहर है। यहाँ आप देख सकते हैं पूरा खेत खूंखार सांडों से भरा हुआ है। उन वो खूंखार सांड जिनके पास किसान जाने से डरते हैं।
जी हाँ, ये जो है एक नई समस्या है और इस वक्त हम इसी तरह से एक आलू के खेत में खड़े हुए हैं जहां पर आप देख सकते हैं किस तरह से ये फसल बर्बाद हो रही है। और इस फसल के बर्बाद होने की एक प्रमुख वजह यह है कि इस तरह से मवेशी जो हैं उनकी फसल को आसानी से खा रहे हैं। इन्हें चुनौती देने वाला कोई नहीं है क्योंकि सरकार से कह कहकर परेशान हो गए हैं। और ये अपने आप में एक खौफनाक नज़ारा तो है ही, क्योंकि कई किसानों की जानें जा चुकी हैं इस चक-, चक्कर में। जब आप देश के ग्रामीण इलाकों में आते हैं तब आपको ये बात समझ आती है कि ग्रामीण भारत और शहरी भारत के मुद्दे कितने अलग हैं। जहां शहरी भारत इस बात को लेकर खुश है और वो अपनी सरकार से इस मुद्दे को लेकर सवाल भी नहीं कर रहा कि आखिर तुम पुलवामा की शहादत पर सियासत क्यों कर रहे हो, और वो अपनी बुनियादी समस्याओं को भी भूल गया है। वहीं ग्रामीण भारत जो है वो आईना दिखा रहा है मोदी सरकार को। उसकी समस्याएं अभी भी बदस्तूर वहीं बनी हुई हैं। चुनावों में अभी काफी वक्त बाकी है और जाहिर सी बात है कि उस वक्त और अब के हालात में जमीन आसमान का फर्क हो सकता है, मगर देश का किसान, खासकर मथुरा और आगरा का जो आलू किसान है, वो इस सरकार को माफ करने के मूड में बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा। उसकी समस्याएं वहीं की वहीं बनी हुई हैं। वो पुलवामा के बाद जिस तरह की सियासत मोदी सरकार या BJP खेल रही है उसके झांसे में आने वाला नहीं है। और ये अपने आप में एक बहुत कठिन और कड़ी चुनौती है उन लोगों के लिए जो हमारी शहादत पर सियासत करते हैं।